तो दोस्तों, जैसे आप देख सकते हैं कि इस पौधे के अंदर अच्छी खासी ग्रोथ है, लेकिन इनकी जो पत्तियाँ हैं इस तरीके की पीली पड़ रही है और पीले पीले दाग आ रहे हैं, ब्लैक ब्लैक डॉट्स हो रहे हैं। इनके अंदर ऐसा क्या होता है? तो यहाँ पे आपको मैं नज़दीकी से दिखाऊंगा। पत्तों के पीछे इस तरीके के एक इंसेक्ट होते हैं जो हमारे पत्तों का रस चूसते रहते हैं, जिनके ही वजह से पत्तों में ये पीलापन आ जाता है और पौधा हमारा बीमार और ख़राब होके मर जाता है। अच्छी ग्रोथ उनकी नहीं होती है, पौधा रुक जाता है। तो इनको आज हम क्या करेंगे, जितनी भी नीचे की पत्तियां होंगी उनकी हम कटाई झटाई करके पौधों को इस एक से नेट एंड क्लीन करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमने नीचे से इनको क्लीन कर दिए हैं। अब ऊपर से इनमें अच्छी सी बर्डिंग हो रही है और एक एक बर्ड के आप साइज़ देखेंगे कितनी बड़ी है। तो यहाँ पे हमारी पूरी लेबर लगी हुई है जो पत्तों को पूरा लगभग सेट कर रही है। तो इन सारे पत्तों को सेट करने के बाद हम आपको दिखाते हैं। तो इस पौधे की हमने अच्छे से सफाई कर ली है। सफाई करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इनके जो नीचे की सोइल है इसे इस तरीके से जो हमारे पास हमने बनाई हुई है हाथ से गुड़ाई कर लेंगे। गुड़ाई करने से इनकी जो सोइल है वो थोड़ी सी जो टाइट सोइल होती है, हम फर्टिलाइज़र वगैरह देते हैं तो इससे काफ़ी ऊपर परत वगैरह जम जाती है, वो परत भी हट जाएगी। और दूसरा, इस पौधे को जो रूट्स है उनको अच्छी सी धूप लगेगी, हवा लगेगी, प्योर ऑक्सीजन मिलेगा, तो वो पत्तियां और नई नई निकालेगा और पौधे के अंदर काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होगी। गुड़ाई करने से भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होती है पौधे को। अब हम क्या करेंगे, जो नीचे की पत्तियां हैं उनको स्प्रे इस तरीके से नीचे से देंगे। स्प्रे देने से इनके नीचे के पत्ते जो थोड़े बहुत हैं उनके ऊपर जो भी फंगस कीट पतंग होगा वो एकदम से ख़त्म हो जाएगा। अगर ये पत्तियों से भरा हुआ होता पौधा, हम कितना भी स्प्रे करते ऊपर से साइडों में से, फिर भी कहीं ना कहीं वो पत्तों के नीचे चिपका हुआ रहता और दोबारा वो अपने प्रोडक्शन को बढ़ाता रहता और पूरा पूरा पौधा हमारा दोबारा फंगस से भर जाता या कीट पतंग कीड़ों से भर जाता। तो अब कम पौधे के पत्ते होंगे तो हर जगह पे अच्छे से इनको फर्टिलाइ हम जो भी देंगे, फर्टिलाइज़र देंगे वो भी पौधे को अच्छे से लगेगा और जो भी हम स्प्रे वगैरह करेंगे वो भी इस पौधे के ऊपर अच्छे से लगेगा। तो अब हमारा आ, नंबर आता है इनको स्प्रे देने का। ये तीन काम आपको ज़रूरी करने होते हैं। पहला फर्टिलाइज़र देना। फर्टिलाइज़र देने के दूसरे दिन आपको, उसी दिन नहीं दूसरे दिन आपको इसकी सारी पत्तियां हटा देनी है ताकि जो फर्टिलाइज़र दिया हुआ है वो नई ग्रोथ के ऊपर काम करेगा। पत्तियां हटाने से जो कीट पतंग कीड़े होंगे वो हट जाएंगे। फिर आपको उसी दूसरे दिन जब पत्तियां आप हटाएं, साफ़ सफाई करें, उस दिन आपको नीचे से गुड़ाई कर देनी है ताकि इनको रोशनी मिले और सूरज की किरणें डायरेक्टली इनको जड़ों को मिले ताकि अच्छे से इनकी अब ग्रोथ हो।
और उसी दिन आपको जब आप पत्तियाँ हटाएं, गुड़ाई करें, उसी दिन आपको इनके नीचे के जो पत्ते हैं, ऊपर के पत्ते हैं, चारों तरफ अच्छे से नहला देना है पौधे को। किसी भी फंगीसाइड, इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड का स्प्रे करके आपका पौधा सेफ एंड सिक्योर रहेगा। तो यही कुछ टिप्स होती है गुलदाउदी पौधे के ऊपर, अगर आप करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो हम और आपको देते रहे। मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।